उहाले पाटी को अनुशासन को उल्लंगनत गर्णु भयो पाटी को विधीत तोणु भयो तोणु भयो उहाले समे राज्य दलका भावनाहर माती कुटारा घात गर्णु भयो किच्च्च्च फार्टी किसको किंद्रिय कमिटी ले किसको सची वाले किसको इश्थाई कमिटी ले बिरोद गर्णु भयो और भुहां माती इस्पश्ट्री करण सोद्यो वहां माती अनुशाषन को कारवाई अगाड़ी बढ़ायो वहां पाती को अनुशाषन मा नबसने पाती को बैठक मा नायों कि यो बेलामा अज्यक्स वाईशतले बैठक वायोजना नगर ने चरपल गरना त्यार नहुने और एक लोटी रूप मां वहाले कदम चालने तरीका अबलंबन गर दे जान भयो यो एक दिन को अचाना घटे को भटना हो एगा वहां को चरित्र को वहां को कारेश्यली को निरं उच्चरम बिवस रूप हो यो राजा शिंगई देश आकरांत चा शिंगई जनता हरू आकरोशित चन सभेई राजिक दल हरू बिरोध को मैदान मा उत्रे का चन शडक शंगस संचारण गरिरह का चन रवनेवे जो समिधान निर्माण को संदर्वमा नेपाल को समिधान एक अभ्यास त्यों अभ्यास को संदर्वमा इजुन प्राब्धान राखियो त्यों प्राब्धान अनुरूप यो बिगटन भैना भैडा शेशक्त आवाज उठाई रहे का चन यहां हुदा हुदा निपाल को समिधान को आधार मा टेक्नन सकने भैको नाले तमारे ध्यांदीन भैको हला इसमा लेखिये को केचब अने यहामरा समिधान को दूइटा धारा अने उपधारा मा मात्रेवास्चिमी धुन भैको चैना लेखिये को चतेशमा एवं शन्षदिय पनाली को आधार भूथ मुल्ले मरम यू लिमानेता रहामरो आपने रसंषदिय पनाली भैका बिभिन मूलकर कव्यास बमोजिम क्यों संशार को संशब संवेदानिक अभ्याश शंशदिय व्यवस्ता को जननी भन्ने संश्त अधिलाज बृटेन को परंपरा तमयलाई केथियो पचीतियो परंपरा को आधारमा प्राप्त भैको अनुभाप विगत अभ्यास को आधारमा प्राप्त भैको अनुभाप तियो अनुभब को आधार मा अब प्रत्निशभा कुनेई प्रधान मुंत्रिले स्वेक्षा चारी ढंगले भंग गर्न पाउदईन भने त्या गरिये को प्रावधान लेक्के पतायो भने तियो देश पने राज्टिक इस्थाइत्तो को निम्ती छिंती इत्र है जा हमिले पनी शम्मिधान निर्माण दर्ने संदर्वमा शम्मिधान सभामा गहन चर्पल बास गरे पचे हमी यो निश्कर्ष मा पुगे काथियां कि अब हमिले राज्टिक इस्थाइत्तो को पक्ष्णाए ध्यानमा राख मूँ पाण दाचे यह कुराला ध्यानमा राखे रणे हमेले दुई वर्षसम्मा प्रधान मंत्री का बुर्धमा निर्भाचित भायराय को प्रधान मंत्री को बुर्धमा परतिशवाले निर्भाचन गरे को प्रधान मंत्री का बुर्धमा अभिश्वास को प्रस्ताव राखना पाईने अर्गों व्यवस्ता अपने राख्यां यो राथी स्थाइतों को निम्ती हमले गरिये को प्रबंद होगे